नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ वक्ता। PM Modi आज अपने उस प्रोजेक्ट का उद्घाटन करने जा रहे हैं जिससे विपक्ष को बहुत ऐतराज था, जिसे विपक्ष ने पैसे की बर्बादी बताया था, लेकिन इस प्रोजेक्ट ने PM Modi को अजर अमर कर दिया है। पहले ही विपक्ष इस बात से मुंह फुलाए हुए था, लेकिन अब ये बौखलाहट और बढ़ गई होगी क्योंकि PM Modi ने राजपथ और सेंट्रल विस्टा लॉन का नाम बदलकर कर्तव्य पथ करने की ठान ली है, जिसके बाद विपक्ष को राजनीति का मौका मिल गया। बड़ा सवाल, आखिर विपक्ष को क्या परेशानी हो रही है? क्यों विपक्ष राजपथ का नाम राजपथ धर्म चाहता था? क्या इसके पीछे भी उसका कोई मकसद था? इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, PM Modi आज ऐतिहासिक दिन बनाने जा रहे हैं। जो उन्होंने प्रोजेक्ट शुरू किया था आज उसका वो उद्घाटन कर रहे हैं, जिससे विपक्ष बहुत बौखलाया हुआ है। कारण क्या है?
देखिए, आज ओणम भी है और प्रधानमंत्री मोदी तीन तीन काम ऐसा कर रहे हैं कि जिससे आने वाले दो तीन सौ सालों तक
जी। जी।
PM Modi के नाम को कोई मिटा नहीं पाएगा।
हम्म।
तो सबसे ज़्यादा मिर्ची इसी बात को लग रही है।
जी।
और आज जब उद्घाटन हो जाएगा तो कल जब लोग देखेंगे तो सोशल मीडिया में निकलेगा उसी तरीके से जैसे पिछली बार निकला था कि बाघ थोड़ा एग्रेसिव नज़र आ रहा है, शेर के दांत थोड़े नुकीले नज़र आ रहे हैं।
जी।
जब पिछली बार पार्लियामेंट बिल्डिंग के ऊपर जब वो आया था तो कई सारी चीज़ें को किया जाएगा। खैर, तीन चीज़ें आज होंगी।
जी।
एक, सेंट्रल विस्टा, उसका उद्घाटन होगा।
जी।
क्या उद्घाटन हो रहा है? Central Vista Project बहुत बड़ा है जिसमें नया पार्लियामेंट भी है और साथ ही साथ गवर्नमेंट बिल्डिंग्स भी बनना है
हम्म। जी।
कर्तव्य पथ के साथ साथ, नो मोर राजपथ।
जी।
तो ये दूसरा काम वो कर रहे हैं कि राजपथ का नाम बदल के कर्तव्य पथ कर रहे हैं।
हम्म।
और तीसरा, India Gate के ठीक सामने वहां पे अब बाकायदा सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा वहां पे लगेगी, उसका उद्घाटन होगा।
जी। जी।
तो तीन
बड़े जी।
अमिट काम जिसको मिटाया नहीं जा सकता। अब लोग बोल रहे हैं कि भाई क्या जरूरत है, क्यों कर रहे हैं, कुछ नया नहीं कर सकते, नाम बदल रहे हैं। अरे भाई, नया ही हो रहा है।
अब आपके कान में कम सुनाई देता है तो कौन क्या कर सकता है? प्रधानमंत्री ने क्या कहा था लाल किले के प्राचीर से? पांच प्रण।
जी।
दूसरा प्रण क्या था कि गुलामी की जंजीरों को तोड़ना।
जी।
जहां कहीं भी थोड़ी भी मात्रा में गुलामी की आभास, उसको हटाना। तो ये राजपथ क्या था भाई? राजपथ क्या था? पहले इसे कहते थे किंग्स वे।
जी।
अब इनको कहा जा रहा था कि भाई इसको बदल करके दो उन्नीस सौ साठ में आपने राजपथ कर दिया, ब्रिटिश राज। भाई नाम रखो ऐसा कि जिसमें कुछ हिंदुस्तान की मिट्टी की खुशबू आए। ऐसे ही तुम लोगों ने तमाम तरह के आक्रांताओं को हिंदुओं के हत्यारों के नाम से दिल्ली की सड़कों के नाम पहले से ही तुमने रख दिए।
जी।
तो ये जो गुलामी की मानसिकता है उसको तो धोना पड़ेगा।
हम्म।
तो ये काम सराहनीय है, बहुत अच्छा हो रहा है। कर्तव्य पथ कि आदमी उस पर चले तो एक हिंदुस्तानी होने के नाते हमारा क्या कर्तव्य है उसकी आभास हो। उस पर परेड करने वाले लोग अपने कर्तव्य को हमेशा याद रखें, इसलिए नाम रखा कि बहुत ही बेहतर नाम है ये।
जी।
और जब ये सारा बिल्डिंग्स वगैरह बनकर तैयार हो जाएगा, सारे मंत्री, सारे लोग जो वहां पे काम करेंगे, सारे मिनिस्ट्रीज, जब उनकी गाड़ियां उस पर चलेगी तो कर्तव्य नाम कान में तो गूंजेगा। तो उनको समझ में आना चाहिए कि whenever they are entering their office तो उनके, उनको कर्तव्य का आभास होना जरूरी है।
जी।
कांग्रेसियों ने कर्तव्य के नाम पे सिर्फ लूटा ही है। यही mahua moitra कह रही कि सरकार पगला गई है।
जी, उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि इतिहास को बदलने की कोशिश की जा रही है, सरकार पागलों वाले काम कर रही है।
वही इतिहास को सुधारने का काम किया जा रहा है। इतिहास को सुधारने अभी बहुत सारा काम है इसमें बचा हुआ। मैं तो दूसरा सुझाव मैं देना चाहता हूं कि जो प्रधानमंत्री लाल किले के प्राचीर पे जो शाहजहां ने जो बनवा दिया, इतने लोगों को मार के, इतना हिंदुओं को कन्वर्ट करके, ये जो मुगल साम्राज्य के जो प्रतीक हैं वहां पे कोई भी ऑफिशियल काम नहीं होना चाहिए।
जी।
वैसे भी इन दंगाइयों ने, जो किसान आंदोलन के नाम पे खालिस्तानियों ने उसको वैसे ही अपवित्र कर दिया है। तो कोई ऐसी जगह होनी चाहिए जहां पे प्रधानमंत्री 15 अगस्त के दिन वो झंडोत्तोलन कर सके। ये भी गुलामी का प्रतीक है। लाल किला कोई हिंदुस्तान के व्यक्ति ने नहीं बनाया, ये वही शाहजहां है जिसने वहां बनाई थी और सामने जामा मस्जिद भी बनाई। और क्यों गुलामी का प्रतीक है मैं आपको बता दूं, क्यों मैं इस ये बातें मैं क्यों कह रहा हूं।
जी।
इस शाहजहां ने जब इतनी बड़ी मस्जिद बना दी, जामा मस्जिद, तो उसने कहा कि भाई इसमें तो कोई बहुत बढ़िया ही मौलाना होना चाहिए।
हम्म।
पूरे हिंदुस्तान में शाहजहां को एक भी मौलवी या मौलाना नहीं मिला, तो इसने अपने पैतृक घर से, ये कहां के रहने वाले थे, ये बाबर, अकबर, हुमायूं कहां के थे ये लोग? लोग कहते हैं यहीं आकर के बस गए। बाबर के फोर्थ जनरेशन के बाद भी वो बुखारा से लेकर के आया इस मौलाना को।
जी।
ये जो मौलाना बुखारी नाम है, ये बुखारा, ये समरकंद वैली के अंदर, आज ये उज्बेकिस्तान के अंदर वो जगह है, वहीं के खानसामा आए थे और वो आना नहीं चाह रहा था, तो उसने एक शर्त रख दी कि मैं तो आ जाऊंगा, लेकिन हिंदुस्तान तो बड़ा गंदा जगह है, इस गंदगी में क्यों मैं आऊं?
जी।
बाबर ने लिखा था कि यहां सब कुछ महकता है, दुर्गंध देता है, यहां पे हवा भी खराब है, फूल में सुगंध नहीं है, ये बाबरनामा में लिखा हुआ है। मैं क्यों आऊंगा? तो एक काम करो, मैं तभी आऊंगा यहां पे, यहां का मौलवी बनने के लिए, जब ये तुम लिख करके दोगे कि इसका इमाम जो होगा वो पुश्तैनी हमारे परिवार से ही होगा। तो दुनिया की अकेली मस्जिद है ये जहां की इमामियत पुश्तैनी चलती है, इमाम का बेटा अगला इमाम।
जी।
तो ये क्या है, ये क्या है? ये जो कहते हैं कि भाई मुगल आए, वो लोगों ने हिंदुस्तान को ही अपना लिया, खाना बनाने वाले तो तुम लाते थे बुखारा से, इतना घृणा तुम इस जगह से, इस सरजमीन से करते थे, तो उसके बनाए हुए लाल किले पे झंडा फहराने का कोई माने मतलब नहीं है।
जी।
महुआ मोइत्रा को मुगलकालीन इतिहास के बारे में जानकारी नहीं है। उन्होंने घटिया किताबें पढ़ी और प्रोपेगेंडा फैलाने वाले इरफान हबीब जैसे इतिहासकारों के द्वारा लिखी गई किताबों को पढ़ लिया। तो इतिहास को सुधारने की जरूरत है, उनको भी सुधरने की आवश्यकता है। कॉमन सेंस है या नहीं है? सौ साल से ऊपर हो गया इस जगह को बने हुए, ना गार्डन बढ़िया है ना कुछ बढ़िया है, उसको कभी आप मरम्मत करेंगे, उसको ठीक करेंगे या नहीं करेंगे? जिस घर में आप रहते हो एक साल दो साल में उसको मरम्मत की जरूरत पड़ती है, ये तो सौ साल हो गए, तो उसको बेहतर किया जा रहा है।
जी।
दिक्कत क्या है? दिक्कत उससे नहीं है
हम्म।
कि भाई चीजें बेहतर हो रही है, दिक्कत इससे कि मोदी कर रहा है, मोदी का नाम जो है वो परमानेंट हो जाएगा।
जी।
और इतिहास बदलने के बाद सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा वहां पे लग रही है, वेल डिजर्विंग। ये गलत इतिहास पढ़ के आपने ये कह दिया कि दे दी हमें आजादी बिना खड़क बिना ढाल, साबरमती के संत ने कर दिया कमाल। ये कांग्रेस की वजह से आजादी नहीं मिली। इतिहास को उन पन्नों को भी पलटने की आवश्यकता है कि जिसमें अंग्रेज खुद कह के गए कि सुभाष चंद्र बोस की जो आजाद हिंद फौज है और जो म्यूटनी का जो खतरा था कि हिंदुस्तान में जो, जो अंग्रेजों की जो की जो सेना थी उसमें तो ज्यादातर हिंदुस्तानी फौज थी, हिंदुस्तानी ही वहां पे आर्मी में थे।
जी।
उन्होंने अगर विद्रोह कर दिया तो सारे अंग्रेज को तो ये पीसेस में काट के खत्म कर देते। तो उस डर से अंग्रेज भारत छोड़ के गए हैं। तो मुझे लगता है अच्छा दिन, ऐतिहासिक दिन और बढ़िया एक जो देश के सामने एग्जाम्पल पेश किया जाएगा कि प्रधानमंत्री मोदी जो है वो मॉडर्न इंडिया के रियल सेंस में बिल्डर हैं।
जी डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब कांग्रेस की तरफ से भी एक सुझाव आया है कि राजपथ का नाम कर्तव्य पथ करने की जगह राजधर्म पथ कर दिया जाए तो कैसा रहेगा?
देखिए, गुलामी मानसिकता नहीं, ये राज जाएगा नहीं इनके दिमाग से। ब्रिटिश राज, गुलामी मानसिकता जाने की कोई संभावना ही नजर नहीं आ रही। अरे इनको तो इनकी इनका तो या कहें कि जो लेवल है भाई, विदेशी महिला को तुमने महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, पटेल, राजीव गांधी, उन सबसे ज्यादा वैल्यू तुमने दे दिया।
जी।
क्यों मैं कह रहा हूं, सोनिया गांधी कांग्रेस पार्टी के जब से ये कांग्रेस पार्टी बनी है 1885 से अब तक सबसे ज्यादा समय के लिए कोई अध्यक्ष कांग्रेस पार्टी का रहा तो ये विदेशी इटालियन महिला।
जी।
और आप गुलामी मानसिकता से तो कैसे निकल सकते हो बाहर?
जी।
एक विदेशी महिला के सामने सारा का सारा ये सब दंडवत होने वाले लोग, कठपुतली की तरह उनके इशारे पर नाचने वाले लोग, उनको हर चीज में राज चाहिए, ब्रिटिश राज, इटालियन राज, जर्मन राज। और कांग्रेस पार्टी क्या करेगी? जिस पार्टी को बनाने वाला ही एक ब्रिटिशर्स हो, ये बताते नहीं कि इतिहास किताबों में कि कोई हिंदुस्तानी ने नहीं कांग्रेस की स्थापना की थी। उसका नाम है ए ओ ह्यूम, जिसने कांग्रेस की स्थापना की थी, अंग्रेज था। तो राज से जो है इनको बहुत प्रेम है।
जी।
और जहां तक बात राजधर्म की है तो ये राजधर्म कांग्रेस पार्टी को सिखाना चाहिए था मनमोहन सिंह को, जो प्रधानमंत्री की कुर्सी की वैल्यू को कभी समझ नहीं पाए। देश का प्रधानमंत्री, राज चलाने वाला व्यक्ति किसी विदेशी महिला का कठपुतली नहीं होता। तो खैर, प्रधानमंत्री ने सही जगह पे निशाना मारा कि गुलामी मानसिकता से हिंदुस्तान को निकलने की आवश्यकता है। और ये कांग्रेस है कि जो गुलामी मानसिकता से सब कुछ से निकल जाएगी, गुलामी मानसिकता से बाहर नहीं आने वाली। और इसीलिए ये द्वंद्व ये चलता रहेगा, जीतेगा वही जो हिंदुस्तान की जनता के दिलों पर राज करेगा। वो वाला राज नहीं, हुकूमत वाला, जो दिलों को भाएगा वही इस कर्तव्य पथ के ऊपर राज करेगा।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
मोदी सरकार ने एक और ऐतिहासिक फैसले को अपनी लिस्ट में जोड़ लिया। अब राजपथ का नाम बदलकर कर्तव्य पथ होने वाला है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा से लेकर राष्ट्रपति भवन तक के पूरे हिस्से को अब कर्तव्य पथ के रूप में जाना जाएगा। और ये सरकार ने इसलिए किया कि आज़ादी के 75 साल बाद गुलामी का कोई भी प्रतीक ना रहे, सब कुछ न्यू इंडिया वाले विजन को ताकतवर करने वाला होना चाहिए। मोदी के इस मास्टर स्ट्रोक ने विपक्ष की नींदों को उड़ा दिया है। फिर किसी और मुद्दे के साथ हाजिर होंगे, बने रहिए Capital TV के साथ। नमस्कार।